आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप अपने बालों की लंबाई को कैसे बढ़ा सकते हैं और बहुत ही कम समय में बालों की ग्रोथ को डवल करके आप अपने बालों को मोटा घना कैसे कर सकते हैं ये रेमडी आपके बालों का ज़ड़ना पूरी तरीके से रोक देगी बालों को इतना सिल्की शाइनी बना देगी कि आपको कभी भी कंडिशनर की जरुवत नहीं पड़ेगी अगर आप इस रेमडी का इस्तिमाल करते हैं तो चली शुरू करते हैं आज की वीडियो शुरू करने से पहले प्रीस हमाया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिक्सी के जार में दो से तीन चमच आप दही डालें फ्रेश ले लें दही और एक मुठी भर के करी लीवस इसमें एड़ कर दें अच्छे से दोदा के करी लीवस को साफ कर लें आप चाहें तो इसमें दो से तीन टुकड़े केले के काट कर भी डाल सकते हैं पाने वगारा कुछ न डालें और इसे पीस के त्यार कर लें पीसने के बाद आप इसे अलग बोल में निकाल लें और ब्रश की हेलप से या फिर आप कॉटन ले लें या फिर हाथ से भी अपने बालों पर अपलाई कर सकते हैं बालों पर लगाने के बाद दो तीन घंटे इसे ऐसे ही छोड़ दें जब आपको लगे हलका सा ड्राई हुआ है उसके बाद आप बालों को दो दें एक दिन के बाद आपको शैंपू करना है इसका इस्तेमाल करने से कई बार कंगी करते हुए बाल बीच से तूटने लगते हैं या फिर कभी बिस्तर पर सोते हैं तो सुबा कुछ कर देखते हैं बिस्तर पर बहुत जादा बाल जड़े हुए होते हैं बाल तोटते हैं बाल जड़ते हैं या बालों की ग्रोथ नहीं बढ़ रही है अब बहुत पतले हो गए हैं बालों की लंबाई बढ़ाएगा बालों का बीज से तूटना और बार बार इदर विदर अगर बाल आपके बिखरते रहते हैं तूटकर गिरते रहते हैं वो पूरी तरीके से रुकेगा और इसका अगर आप इस्तेमाल करते हैं महीने में आप इसे चार से पांच बार जरूर इस्तेमाल करें इसके इस्तेमाल से ये आप के बालों के सारी परेशानी को ठीक करेगा और आपके बालों को काला बनाएगा दही बालों को सिल्की स्मूथ और शाइनी बनाने के साथ साथ आपके बालों को हेल्दी भी बनाता है तो इस तरीके से इस रेमेडी का इस्तेमाल करने से आपकी तमाम परेशानिया खतम हो जाए कि वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल